अकीरा बिस्तर की नीजे ज्हांकती है तुमाँ दो जलपरियां भी होश पड़ी थी जिनके शरीक का रंग धीरे धीरे बदल रहा था अकीरा यह दर जाती है और सहम कर पीछे हटती है परांग यह सब यह सब आखिर क्या है? क्या अकीरा? कौन है यह जलपरियां? जो तुमारी बिस्तर की नीचे है? और आखिर तुमी क्या किया है उनके साथ? तब ही परांग पीछे आकर अकीरा पर हम्रा करकियों से बेहोश कर देता है कुछ देर बाद अकीरा की आख खुलती है तो पहले से ही जेल में थी मैं यहां? मैं यहां केहसे पहुची? कोई है? मुझे बाहर निकालो परांग यह सब क्या हो रहा है? और वहां परांग हस्ते हुए आता है सूचा था तुमको पागर बना कर हासिल कर लूगा और तुमको तो पहले ही सब जानना है कोई बात नहीं मौत का खेल खेलते हुए एकाद भली तो चड़ती ही है तो वो तुम्हारे ही सही तुमको अब बना होगा कीरा परांग तुम पागर हो गए हो क्या? ये तुम कैसी बाते कर रहे हो? यहां खिर चल क्या रहा है अगर हम दर्या में आए तो तुम मुझे अपने घर ले जाने के बजाए यहां क्यो ले आए थे? आखे तुम्हारा इरादा क्या है बोलो पराग बोलो शाहती क्या हो तो मैं इस दरिया का बादशा बनना चाहता हूँ और अपसे यहां सर्फ मेरे हुकुमत चलेगी सर्फ मेरी चांदी हो इस गुलाबी शीशी में क्या है इसमें है इस दरिया की काया पलट का सामान इसकी एक बूंद खोल कर मैं खेने की हर जलपरी को पिला दूँगा और इसके बाद सब मेरे वश में हो जाएंगी वो जो विस्तर के नीचे तुमने रंग बदलती जलपरियां देखी थी ना वो इसी की वज़े से था मेरा पहला शिकार जो थी वो ये सुनकर अगीरा परा के रादे जानकर डर जाती है क्यों परा क्यों ये तो तुमसे प्यार करती थी ना और तुम भी तो बच्पन से मुझे प्यार करते हो ऐसा कहते थे ना प्यार? बिचारी सोनिया, उसको भी इस क्यार पर विश्वास हो गया था, वो भी मुझे यही सब कह रही थी क्या किया तुमने सोनिया के साथ? बोलो परा, आखिर क्या किया तुमने सोनिया के साथ? सोनिया भी उसी जगे है जहां उसे होना चाहिए था तुम्हारी ही तरह एक कैद में पराग की रादे कभी नेक नहीं थे वह जानता था कि कितनी शातर तरीके से जर्या की हुकुमत को हासल किया जा सकता है इसके लिए उसने खेमे से अकीरा को पटाया और डूसरे खेमे से सोनिया को खसाना भी शुरू कर दिया जब सोनिया अकीरा को ढूनने खेमे से दूर निकली थी तो पराग ही था जिसने सोनिया पर पहले हमला किया था और बाद में बचाने का नाटक करके उसका विश्वास जीत लिया पराग ने ही सोनिया को खुद से दूर करके अकीरा को ढूरना चाहा था और इस तरहें पराग सोनिया और अकीरा दोनों का खुब इस्तमाल करता रहा चोडने के लिए पहले बगड़ा तो सही और उसके लिए पहले बदला तो लो जानती हो इस अंधेरी जेल में क्या है तुभारी मौत और पराग हस्ता हुआ वहां से चला जाता है अकीरा उसकी धंके से डर गई थी जादू से बाहर निकलने की बार बार कोशिश करती है मगर पराग जेल के चारो और घिरा बंदी करके उसके जादू को रोख देता है कुछ देर पहले पराग चलाकी करता हुआ गुलाबी रंग का दासी जलपरी को अपने साथ लाता है और जेल के सामने खड़ा होकर बात करने लगता है ओ, ये तो वो मानद जिसकी आप बात कर रहे थे आका हाँ, यही है वो, अब इसका खेल भी खत्व हो जाएगा मैं ऐसा कोई भी दुश्मन नहीं छोड़ना चाहता, जिससे मुझे खत्रा हो मगर आप करेंगी क्या? मैं कुछ नहीं करूंगा, जो होगा वो इसी की वजह से होगा हमारी जलपरी की दुनिया में जब एक खास जलपरी को कोई मानव छूटा है तो वो पत्थर में बदल जाती है आका ये तो बहुत मज़िदार नजारा होगा कितना तरफे का बेचारा लेकिन आका, अगर इनसान ने पहले ही अकीरा को छूदिया तो बस यही खत्रा है अगर ये इनसान अकीरा को छूदेगा तो अकीरा शहीद हो जाएगी हमें उसे साबधान करके यहां बेजना होगा और दोनों बस्ते हुए वहां से चले जाते हैं अंधेरी जेल के कोने में हलचल होती है और वहां काला कंबल ओड़े एकार में लिटा हुआ था यहां से निकलना है तो मुझे जिन्दा बचना होगा हर हाल में जिन्दा बचना होगा उधर अकीरा के लिए उसकी मौत इंसार कर रही थी और इधर पराग ने उषीशी का सारा तरल पीने के पानी में मिलाकर जलपरियों को पिलाकर खुलावी रंग में बदलकर अरतना गुलाम बना लिया था सब पराग के शारुप पर इधर-धर भाग रही थी और पराग को यह देख कर बहुत मज़ा आ रहा था नाच कहूंगा तो नाचेगी, भाग कहूंगा तो भागेगी, कहूंगा नोच लो एक दूसरे को तो नोच लेगी बाबा होते तो मुझे इतना बड़ा काम करता दे कितना खुश होते बाबा मैं जीत गया बाबा पराग आपका बेटा बन गया है दर्या का बादिशा अकीरा इधर उधर देखती है पर उसे कुछ नजर नहीं आया तब ही एक काले कंबल को पूरी तरह ओड़ा हुआ आदमी उसके पीछे आख़ड़ा होता है अकीरा पलटती है तो एक बार के सहम जाती है आप? आप? आप कौन है? क्या पराग ने आपके साथ भी कलर किया है? आप खबराईए मत मैं अकीरा हूँ यहां की राज कुमारी मैं आपको भी बाहर निकाल दूँगी अकीरा का नाम सुनती ही आदमी खबराज आता है अकीरा यानि खाजल परी? अकीरा बोल ही रही थी कि आदमी ने कंबल से हाथ निकाल कर अकीरा का मूँ दबा दिया और इंसान का स्पर्श पाते ही अकीरा धीरे धीरे पत्थर मों बदल गई उसकी आवाज एकदम दब गई मगर आसू अब भी बह रहे थे शाहीं की वाहों में पढ़ी अकीरा की पत्थर की मूरत अब बस सुबक ही रही थी उधर मर्यम सागर का भी बहुत बुरा हाल थी ये रोने का समय नहीं है ये मेरी अकीरा के लिए बदला लेने का समय है इस पर आख को लगा कि वो जीत गया है लेकिन ऐसा नहीं है जानी मा मैं जब तक उसकी जान नहीं ले लूँगा तब तक मेरा जीवन आपके पास गिर विराएगा अगर मैं पराख को ना मार सका तो ये रही दलवार फुद मेरा गला रिट डालना मेरा जीवन अब खत्म हो चुका है सागर मुझे कुछ नहीं चाहिए और आख अगर हकुमत करना चाहता है तो हकुमत कर सकता है मुझे अब नहीं लड़ना हो मैं ठक गई हो सब खत्म हो गया सब खत्म हो गया मैं ठक गई हो मुझे सोना है सोना है जाओ सब अपनी जान बचाओ चले जाओ यहां से बहुत दूर मर्यम अपने अकीरा के जाने की कमने टूट चुकी थी और वह बड़बडाती हुई उठकर अपनी कमने में चली जाती है और विसर को पकड़ लेती है सागर जमीन पर बैठा प्यार की दुहाई दे रहा था कि तभी अकीरा उसके सामने आखड़ी होती है और उसके कांदे पर हाथ रखती है सागर अकीरा की आवाज सुन सामने देख ने तो वैं सश्मुच अकीरा खड़ी थी ये कोई भ्रह्म है या चमतकार क्या पता अकीरा तुम? हाँ, रुबीना मा ने मुझे पराग की कैट से बचा लिया था सागर अकीरा को थामता है और अपना दूसरा हाथ उसकी कमर में डाल कर उसे जकरता हूँ अपने और खीचता है तो नहीं हो क्या तुम मेरी पत्मी? बोलो, कोई शाक्य उन बातों में जो हमारे वीच हुई है और सागर अपना चहरा अकीरा के चहरे के पास ले जा ही रहा होता है कि अकीरा चिला कर उसे जोर से धखेती है और पीछे हट जाती है नहीं, गुस्ता, ये क्या कर रही हूँ? मैं तुम्हारी पत्ती नहीं हूँ सागर का कीरा की बाद पर एक बार फिर दिल डूट जाता है और तब ये वहाँ इना मीना आ जाती है खा गए न धोगा, है ना? सच में ये कीरा नहीं है, ये है रानी मर्यम ये देख सागर सक पका जाता है और मर्यम चुटकी बजाते ही फिर से अपने रानी की रोट में आ जाती है कुछ देर पहले, जब मर्यम रोती हुई विस्तर पकड़े अपने कमरे में सोच आती है तो कुछ फल बाद वहाँ इना मीना आती है और रानी को गहर से देखती है इना, मेरे दिमांग में जोग पूरा पौर्ट चल रही है, वही क्या तेरे दिमांग में भी चल रही है? हां, मैं तो भू सब करने का भी सोच रही हूँ तो फिर देख क्यों करे? और इना मीना मेकप उठाकर सोती हुई राणी का मेकप करके उन्हें अकीरा की तरह जवान बना देती हैं और खुश होकर तालिया बजाती है अचानक इना चीखती है राणी साहिबा, राणी साहिबा, उठो मर्यमीन से जागती है क्या हुआ? अकीरा लोट आई है, चल्दी चलिए अकीरा लोट आई है, किदर है मेरी बच्ची और तब ही इना मीना मर्यम का हाथ ठाम कर उससे आईने के सामने खड़ा कर देती है और सामने इशारा करती है ये रहिए आपके अकीरा, खुबा हुँ, आपकी ही परचाई है रानी मर्यम मर्यम खुद को अकीरा बना देख हैरान और इमोशनल थी आप सागर के पास जाकर अकीरा होने का नाटब करिए और अगर बहें आपको अकीरा मान जाता है तो फिर मिलकर पराग का बैंड बजाएंगे मैंने देखा है इंसान बैंड जैसी चीज़ का बहुत आनंद लेते हैं तुम दोनों नलायक ही सही पर अकीरा की अच्छी दोस्त हो और मर्यम अकीरा बनकर सागर के सामें आती है अफ में अकीरा बनकर पराग की पास जाऊंगी लेकिन उससे पहली इना मीना की पास मिरली कुछ और भी है इना मीना गुलाबी रंग लाकर मर्यम को पोद कर गुलाबी रंग की जलपरी में बतल देती है इससे रानी मर्यम पराग को ये दिखाएंगी कि वो उसके जादुए शर्पत को भी कर उसका घुलाव बन गई है और जब रानी मर्यम अकीरा बनकर पराग को उलजाएंगी तब तक तुम कारगहा से अकीरा और रानी राजा को भी अजाद कर लेना सागर वा, तुम दोनों तो बहुत स्मार्ट हो यार नहीं नहीं समराग नहीं, मैं इना वो मीना समराग तो हमारे चाचा का लड़का है पर तुमको हम दोनों मर्द लग रही हैं क्या? ए ए, मैंने बोला था मीना, इंसान अगी दुनिया में पार लर हुआ थे एक बार अब समझा, अकीरन के साथ रहकर ऐसी कर दी थी पराग दरबार में था कि तब भे अकीरा को आता देखकर चौक चाता है अब देखिए क्या पराग सागर और मर्यम की प्लान में फस जाएगा या फिर मर्यम भी कैद हो जाएगी जानने के लिए देखिए हमारा इश्के दर्या का अगला और आखरी भाग के वल आनम स्टोरीज पर